Hello and welcome to Commerce Made Easier. In today's lecture of uh, Business Studies class 11, we will continue the chapter 1 that is Introduction to Business और उसमें आज हम डिस्कस करेंगे कॉमर्स के बारे में। तो पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि कॉमर्स क्या होती है और इंडस्ट्री क्या होती है और उसके इंडस्ट्री के सब ब्रांचेज हमने क्या होते हैं वो सीखा था। तो आज हम जो है बिजनेस की सेकेंड ब्रांच जिसको हम कह सकते हैं, यानी कि पहली ब्रांच हो गई आपकी इंडस्ट्री और दूसरी ब्रांच हो गई आपकी कॉमर्स। तो इंडस्ट्री में जो है वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है। अलग अलग प्रकार की इंडस्ट्रीज हमने पढ़ी थी, primary industry, secondary industry and tertiary industry. तो उनके द्वारा जो भी गुड्स और सर्विसेज बनाए जाते हैं, दिए किए जाते हैं काम, उसके बाद जो है हम उसको कॉमर्स के माध्यम से किस तरह से कस्टमर्स तक उसको या कंज्यूमर्स तक पहुंचाते हैं। तो commerce is basically concerned with the distribution of goods and services produced by the industry. तो अब हम देखेंगे कॉमर्स जो बेसिकली हमने ये तो जान लिया कि इसमें डिस्ट्रीब्यूशन होता है, लेकिन इसके डिस्ट्रीब्यूशन एक्टिविटीज़ ही बहुत तरीके की होती हैं। इसको हम फर्दर जो है कॉमर्स ट्री की हेल्प से हम समझेंगे कि ट्री से क्या होगा कि हमें माइंड में जो है पिक्चर क्लियर रहेगी और इसे याद करना पिक्टोरल फॉर्म में ईजी हो जाता है। पिक्चर देखने से हमारे दिमाग में चीज़ें आसानी से और जल्दी समझ में आती हैं। तो इसलिए हमने यहाँ पर कॉमर्स ट्री बनाया है, पेड़ बनाया है एक, जिससे कि हम देख सकते हैं कि कॉमर्स के आगे कितने ब्रांचेज हैं, कितनी शाखाएं हैं, जिससे कि और वो कौन-कौन सी शाखाएं हैं, उनके क्या काम है, उसको आज हम पढ़ेंगे। तो ये है हमारी trunk, that is commerce tree, पेड़, और इसके दो मेन ब्रांचेज निकल रहे हैं, आप देख रहे हैं, ये है ट्रेड और ये है एड्स टू ट्रेड, तो या एंसिलरीज टू ट्रेड, तो व्यापार और व्यापार की सहायक क्रियाएं। तो बेसिक जो मेन चीज़ है, मेन जो एक्टिविटी है वो है व्यापार। तो व्यापार जो है दैट इज ट्रेड, तो ट्रेड जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड है of goods from one place to another इसमें किया जाता है। तो अब उसके लिए जो है व्यापार दो तरीके के होते हैं, एक होता है इंटरनल ट्रेड यानी आंतरिक व्यापार, दूसरा होता है एक्सटर्नल ट्रेड यानी कि विदेशी व्यापार या बाहरी व्यापार। तो इंटरनल ट्रेड जो है, इंटरनल ट्रेड वो ट्रेड होता है जो देश के अंदर ही किया जाता है। जैसे हम इंडिया में रहते हैं, भारत में रहते हैं, तो भारत के अंदर जो भी बिजनेस एक्टिविटीज़ होती हैं, ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ होती हैं, वो इंटरनल ट्रेड में कहलाती हैं। तो इंटरनल ट्रेड जो होता है वो फिर आगे दो पार्ट्स में डिवाइड होता है। तो दो भागों में, यानी कि देश के अंदर दो तरीके से व्यापार होता है। एक तो होता है रिटेल ट्रेड, फुटकर व्यापार, दूसरा होता है होलसेल ट्रेड यानी कि थोक व्यापार। थोक व्यापारी जो होते हैं मैन्युफैक्चरर यानी कि बिजनेसमैन से सीधा वस्तुएं खरीद के लाते हैं और बड़ी मात्रा में, ज़्यादा क्वांटिटी में ये लोग खरीद, खरीदते हैं इसको और एक या दो ही तरह के प्रोडक्ट्स में डील करते हैं, ज़्यादा सामान इसमें नहीं रखते। तो आपने होलसेल की दुकानें अवश्य देखी होंगी, जो हमारे आसपास होती हैं, होलसेलर्स लिखा होता है उनके बाहर तो उनकी बड़ी बड़ी शॉप्स होती हैं और उनमें बहुत सारा एक ही तरह का सामान देखने को मिलता है। देन सेकेंड टाइप ऑफ़ जो शॉप है या बिज़नेस है that is called retail trade तो छोटी छोटी दुकानें जहाँ पर हम सामान लेकर के आते हैं, जहाँ से हम सामान खरीदते हैं जिस पे हर तरह का सामान हमारे पास अवेलेबल होता है, जैसे कि सब्ज़ी वाले होते हैं या मिठाई वाला है या किताब बुक शॉप है, वो सारी ही रिटेल जो है शॉप्स होती हैं। तो रिटेल ट्रेड जो है फुटकर व्यापार। तो इन देश के अंदर दो तरह की हम बिजनेसेस को देख सकते हैं, wholesale trade and retail trade. तो ये तो हो गई इंटरनल ट्रेड की बात। उसके बाद हम आते हैं एक्सटर्नल ट्रेड पे। तो ये व्यापार की दूसरी ब्रांच देखिए अब जा रही है, देखिए एक्सटर्नल ट्रेड यानी कि बाह्य व्यापार या फॉरेन ट्रेड भी इसको कहा जा सकता है, विदेशी व्यापार। तो इन देश से बाहर जब हम बिज़नेस करते हैं तो किन थ्री फॉर्म्स उसकी होती हैं, तीन तरह से हम कर सकते हैं। एक तो होता है इम्पोर्ट, आयात। तो हम जो है विदेशों से सामान ले सकते हैं, खरीद सकते हैं। तो आयात करना मतलब इम्पोर्ट करना, बाहर से या हम रॉ मटेरियल या हम बनी बनाई चीज़ें जो है वो दूसरे देशों से। तो जैसे आपने देखा होगा चाइना से बनी बनाई हम लाइट्स या त्योहारों पर आपने देखा होगा सामान जो है वो लेकर आते हैं, अपने देश में बेचते हैं। ये क्या हो गया, आयात हो गया। देन निर्यात सेकेंड टाइप का जो है एक्टिविटी हो सकती है, निर्यात होता है जब हम अपने देश का बना हुआ माल दूसरे देश में बेचते हैं, उसे कहते हैं एक्सपोर्ट। तो ये भी एक बनी बनाई चीज़ें अपने देश से हमने जो मैन्युफैक्चरर है, उत्पादन है, करने वाले लोग हैं, उनसे सामान खरीदा और हमने किसी दूसरे देश में एक्सपोर्ट कर दिया, उसको बेच दिया। उसके बाद थर्ड टाइप की जो internal trade activity, external trade activity है, दैट इज़ एंट्री पोर्ट यानी कि पुनर्निर्यात। तो इसमें हम, इसमें आयात और निर्यात में दो देश शामिल होते हैं, एक से हम खरीदते हैं, दूसरे को हम बेचते हैं, या एक से हम खरीद के, तो इसमें दो होते हैं, बायर और सेलर। लेकिन पुनर्निर्यात जो होता है इसमें हम, इसमें तीन देश शामिल होते हैं। तो हमने एक देश से चीज़ खरीदते हैं, अपने देश में लाते हैं, उसमें जो भी चेंजेस हमें करने होते हैं वो करके उसके बाद हम उसे बाहर से बाहर ही थर्ड कंट्री को बेच देते हैं। तो यहाँ पे पुनर्निर्यात, निर्यात तो हमने किया लेकिन दोबारा किया, तो एक बार खरीदा उसके बाद उसको दूसरे व्यक्ति को, थर्ड पार्टी को हमने जो है उसको सेल कर दिया, रीसेल कर दिया। तो इस तरह से उसको पुनर्निर्यात यानी एंट्री पोर्ट कहा जाता है। तो जो फॉरेन ट्रेड है, विदेशी व्यापार, तीन तरीके से होता है, import, export and entry port. तो तीन ब्रांच जो है इसकी तीन सब फर्दर ब्रांचेस हो गई। तो ये हमारा ट्रेड है, प्योर व्यापार की एक्टिविटीज़ हैं जो हमारे इसमें होती हैं। तो देश के अंदर यदि कर रहे हैं तो रिटेल और होलसेल ट्रेड कर रहे हैं, अगर हम देश से बाहर कर रहे हैं तो या इन इम्पोर्ट करेंगे, एक्सपोर्ट करेंगे या एंट्री पोर्ट करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा ट्रेड था। अब जो ये हम आयात कर रहे हैं, निर्यात कर रहे हैं, या हम फुटकर जो व्यापार कर रहे हैं, या हम थोक व्यापार कर रहे हैं, होलसेल ट्रेड कर रहे हैं, उसको सपोर्ट देने के लिए, क्योंकि बिजनेस एक रिस्की एक्टिविटी है तो ट्रेड भी एक रिस्की एक्टिविटी है, तो उसको सपोर्ट देने के लिए उसकी सहायक जो क्रियाएँ होती हैं या जो एड्स हैं वो कौन-कौन सी हैं। तो ये डायरेक्टली तो इससे बिजनेस या गुड्स से रिलेटेड नहीं होती, लेकिन इनकी एक्टिविटीज़ के बिना गुड्स को या चीज़ों को या सर्विसेज को कस्टमर्स तक पहुंचाया नहीं जा सकता। इसलिए ये भी उतनी ही इम्पोर्टेंट है जितनी कि ये, ये वाली ट्रेड एक्टिविटीज़ हैं। तो चाहे आप आयात करें, चाहे आप निर्यात करें, चाहे आप पुनर्निर्यात करें, चाहे आप रिटेल ट्रेड करें, चाहे आप होलसेल ट्रेड करें, आपको ये सारी एक्टिविटीज़ की आवश्यकता पड़ती है, यानी कि सहायक क्रियाओं की आवश्यकता आपको पड़ती ही पड़ती है, भले ये डायरेक्टली उस वस्तु से जुड़ी हुई ना हो। सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट है वो है बीमा यानी इंश्योरेंस। तो जब भी हम गुड्स को यहाँ से वहाँ से, सेल या परचेज करते हैं उस समय अपने गुड्स का इंश्योरेंस कराना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि रास्ते में कोई भी घटना या दुर्घटना हो सकती है जिससे कि चोरी हो सकती है, आग लग सकती है या एक्सीडेंट हो सकता है वस्तुओं का ट्रक से। तो ट्रक का जो है एक्सीडेंट हो गया तो आपका सारा माल ख़राब हो जाएगा या चोरी हो गया, किसी तरह से भी उसको नुकसान जो है वस्तुओं को पहुँच सकता है। तो इंश्योरेंस जो है हमें सेफ्टी प्रोवाइड करता है अगेंस्ट दिस जो रिस्क हैं उनके। देन ट्रांसपोर्टेशन है, तो जो वस्तुएँ जहाँ बन रही हैं या आप अपनी दुकान तक, गोदाम तक भी ला रहे हो, चाहे आप आयात करो चाहे निर्यात करो या आप बंदरगाहों तक सामान लेके जा रहे हो, उसके लिए आपको क्या, किसकी आवश्यकता पड़ती है, ट्रांसपोर्टेशन की। तो ट्रक से, ट्रेन से या बाय एयर आप किसी भी साधन का प्रयोग करते हैं, depends upon the nature of goods, तो उसके लिए आपको ज़रूरत पड़ती है ट्रांसपोर्टेशन की। तो परिवहन जो है उसमें किया जाता है। उसके बाद जो है third type of activity is banking and finance, यानी कि बैंकिंग और फाइनेंस का क्या रोल होता है। तो जब आप कोई सामान खरीदते हैं तो सारा का सारा कैश में हमारे पास अवेलेबल नहीं होता है, तो अगर हम विदेशों से व्यापार करें तो हमें उनको पेमेंट्स करनी होती हैं, फॉरेन एक्सचेंज में करनी होती हैं या उनकी करेंसी में होती है, या फिर आपको जो है पैसा के थ्रू जो है ऑनलाइन जो है बैंकिंग की फैसिलिटीज़ आप लेना चाहते हैं, एटीएम की फैसिलिटी लेना चाहते हैं, तो बैंकिंग जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है पैसे के लेन देन से जुड़ा हुआ। या फाइनेंस जो है, जैसे हमें पैसे की ज़रूरत है, उधार लेना है, हमें लोन लेना है, तो उसके लिए भी हमें बैंक या फाइनेंस की आवश्यकता पड़ती है। तो बैंक की ही नहीं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस भी होते हैं बहुत सारे जो लोन लेने देने का काम करते हैं, पैसे का लेन देन करते हैं। तो बिना पैसे के आप कोई भी बिजनेस एक्टिविटी नहीं चला सकते हैं, इसलिए बैंकिंग का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल माना जाता है। उसके बाद जो है फोर्थ जो हमारी ब्रांच है दैट इज़ वेयर हाउसिंग यानी भंडारण। तो जब गुड्स प्रोड्यूस किए जाते हैं, बनाए जाते हैं, वो सारा साल तो नहीं बने यूज़ होते, तो उनको जब तक वो सेल नहीं हो जाते तब तक उनको स्टोर करने की ज़रूरत पड़ती है, उनको रखना पड़ता है। तो उनको हम कहाँ रखते हैं, रॉ मटेरियल भी हो सकता है, फिनिश गुड्स भी हो सकता है, सेमी फिनिश गुड्स भी हो सकता है। सभी तरह की चीज़ों को रखने के लिए हमारे को भंडार गृह की आवश्यकता होती है, यानी कि उनको स्टोर करने की ज़रूरत पड़ती है। तो वेयर हाउसेज जो हैं, गोदाम जो है, जहाँ पर हम वो भंडार गृह होते हैं जहाँ पर हम अपने गुड्स को जो है रखते हैं।
ठीक है? उसके बाद जो है और कौन सी एक्टिविटी होती है जो बिज़नेस की जो ट्रेड में हेल्प करती है that is advertisement and communication तो जो आप सामान खरीदते हैं तो आप किसी भी शॉप में जाते हैं, आप देखते हैं सबसे पहले उसके बाहर बोर्ड लगा हुआ होता है, किसकी ऐसी शॉप है, क्या वस्तु है उसके अंदर। उसके बाद आप बहुत अच्छे से अट्रैक्टिव जो है एडवर्टीजमेंट्स देखते हैं, विज्ञापन देखते हैं, जिससे आपको ये पता चलता है कि ये वस्तु बाज़ार में अवेलेबल है, इस शॉप पे अवेलेबल है। तो उसको देखकर आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है कि क्या चीज़ मार्केट में आई हुई है और फिर आप उसको ख़रीदने का डिसीज़न लेते हैं। तो इस तरीके से जो हमारी कॉमर्स है, ये हमारे गुड्स को जो चाहे हम देश के अंदर बेचते हैं या देश के बाहर, उनकी जो सहायक क्रियाएँ होती हैं या एड्स टू ट्रेड होता है, इनकी हेल्प से हम ये डिस्ट्रीब्यूशन का काम करते हैं। तो इसमें हमारा insurance, transportation, banking, warehouse और कम्युनिकेशन या एडवर्टीजमेंट, ये सारे मिल करके हमारे इस प्रोसेस को जो हम प्रोड्यूसर टू कंज्यूमर वस्तु को पहुंचाते हैं, डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, उसमें हमारी हेल्प करता है। तो this is the commerce tree. तो ट्री की हेल्प से हमें ये याद करने में आसान हो जाता है। अगर मैं नॉर्मली इसको लिख दूं तो आपको कंफ्यूजन हो जाएगी कि कौन सी चीज़ किसका पार्ट है। तो अब हमें इसको देखने से याद हो जाता है बहुत इजीली कि कौन सी एक्टिविटीज़ किसका पार्ट है, ट्रेड की क्या पार्ट्स हैं और एड्स टू ट्रेड की क्या ब्रांचेज हैं, इसको इजीली याद किया जा सकता है। तो that was all about today's topic and I hope you have liked this video very much and don't forget to like, share and subscribe this channel. Thank you.